तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नहीं वीडियो में आज मेरे पास है यहापे बोट ब्रैंड की ओर से आने वाला एयर्डॉप्स 141 ANC के साथ अब शायद से आपको पता होगा कि जो बोट के ओरिजनल एयर्डॉप्स 141 थे वह बहुत ज्यादा चले थे मार्केट में बहुत ज्यादा उसके जो मॉडल से वह बिग गए थे और सिफ बिके थे इसलिए अच्छे नहीं थे उनका साउंड भी काफी ज्यादा अ एक अच्छा option है यानि सारी चीज़ें करेंगे लेकिन अगर आप चैनल पर नहीं हो दोस्तों सबसे पहले सब्सक्राइब यार जरू कर देना वीडियो स्टाट करते हैं अन्बॉक्सिंग मैंने अल्रेडी कर दिया लेकिन बदा दू कि इस तरह के बॉक्स पाकेचिंग में मिल जाएंगे और बेसिक डीटेस या पर दी गई आप बॉक्स के उपर दोस्तों इसकी प्राइजिंग अगर मैं आपको बताओ तो सम्वेर अराउंड फाइव ताउजन ना नाइन टी दिया गया हाला कि इतना आपको पे नहीं करना है बॉक्स जैसे ही आप उपन करते हो स इसके अलावा और भी कई सारी चीज़े दोस्तों बॉक्स के अंदर मिल जाएगी सबसे पहले तो आपको बोट हैड का स्थिकर मिल जाएगा उसके अलावा एक चोटा सा बॉक्लेट मिल जाता है एक्स्ट्रा यहां पर यूजर मैनुवल भी डेडिकेट दिया गया है तो इ इसमें बोट के अलग-अलग प्रोड़क्स क्या-क्या है वह आप उस बुक्लेट के ऊपर चेक आउट कर सकते हो तो यहीं सारी चीज़े बॉक्स के अंदर मिलती है हमारा में काम यहां पर यूनो टीडवलो से है तो यहां पर इसकी बिल्ड क्वालिटी की और डिजाइन की अच्छी है लाइट वेट है अब यहां पर इसके साइड के करूँ के तो वह लॉसी फिनिश में है लेकिन जो ओवर और फ्रेंट है वह यहां पर मैट फिनिश के साथ आएगा और आपको यहां पर अंदर के साइड पर देखने मिल जाएंगा इनके बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ बर्स के तो वह यहां पर अच्छी खासी देखने मिल जाती है एक साइड से जो है वह थोड़ा बहुत एयरपोट्स की तरह डेफिनेटल आपको फील होगा यहां इसके ओपर भी देखने मिल जाएगा बोट के लोगों के साथ माइक्रोफोन इसके उपर आपको इसके साउंड के बारे में बात करूंगा कि कुछ अच्छा यहां पर चेंज हुआ है या फिर कुछ खराब हुआ है स्पेक्स से स्टार्ट करते कोई भी TWS यहां पर बिना ड्राइवर के बिल्कुल काम नहीं करेंगे तो इसके अंदर आपको 10 mm का ड्राइवर देखने मिलत जा था इसके अंदर एक्टिव नॉइस कैंसलेशन का सब्वोर्ट है जो अब टू 32 डीवी तक का जो है नॉइस कैंसल आउट कर देगा अब देखो इसे जो है मैंने नॉर्मली अपने आसपास जो है यूनो फैन चालू करके यह सब करके जो है टेस्ट में जब कर रहा था तो एक्टिव नॉइस कैंसलेशन काम तो कर रहा है लेकिन अब टू 32 डीवी जो है वह बहुत ज्यादा नहीं है क्योंकि इस प्राइस रेंज में आप देखने जाओगे तो आपको 42 डीवी वाले भी मिल जाएंगे तो हां एक्टिव नॉइस कैंसलेशन काम अच्छा कर रह सब्सक्राइब नहीं है तो पानी का छिड़काव अगर हो जाता है या स्प्लैश होता है या फिर आपको पसीन आ रहा है उस तैंप आभी उस कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन वाटर प्रूफ बिल्कुल भी नहीं है तो पानी के अंदर बिल्कुल भी मढदू ब पता है कि जो ओरिजनल वन फोर वोन थे उनके अंदर आपको एंसी का सपोर्ट मिलता था तो वह इस बार इस नए वाले मॉडल में भी आपको मिलता है वो स्किप नहीं किया है तो यह भी बेसिकली एंसी की तरह ही काम करता है बैग्राउंड नॉइस उसे सप्रेस करेगा औ के दौरान यह चीज़ काम की है इसके लाव दोस्तों गेमिंग के लिए अगर आप इस एयरफोन को प्रिफर करने वाले वाले तो लो लेटेंसी आपको इसके अंदर मिल जाती है 50ms की जिसे बोड ने बीश्ट मोड आपे नाम दिया है तो हाँ लेटेंसी की कैसी है चेक कर सुन लीजिए अब दोस्तों 141 ANC का माइक टेस्ट कैसा है सुन लीजिए तो दोस्तों यह जो आदियो आप सुन रहे हो यह है वोड एरडॉप 141 ANC से जो मैंने यहां पर पहने है अब बाइडिफॉल्ट इनके अंदर एंसी एक्टिवेटेड होता है यानि कि जो बैग्रा इसके अलावा दोस्तों तीन मोड आपको इसके अंदर मिल जाते एक तो नॉर्मल मोड है जैसे यूजरी हम कोई भी यह जाता है और ट्रांसपरेंसी मोड का भी आपको मिल जाएगा यानि कि जो बैग्राउंड में साउंड है या फिर आट्मस्फिर में आजबाज़ जो भ इतना ही नहीं है फास्ट चार्ज अब आपको इसके अंदर मिल जाता है अब बोट ने इसे एसाप चार्जिंग का नान दिया है तो दस मिनिट अगर आप इसे चार्ज करते हो तो दो से ड़ाइगंटे का बैक आपको डेफिनिटली मिल जाएगा तो गीमिंग आप स्टार् क्या है कैसे यूज करने वो उसका जो है आपको यूजर मैनुवल में डीटेल मिल जाएगा मैं आपको दिखा दूंगा पॉस करके चेकाउट कर लेना तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो यहां तक देख रहे हो हेल्पफुल लग रही है तो लाइक कर दो और हां सब्सक् का बैकप मिलेगा केस के साथ अब इंडिविजुल सिफ बर्ड का मैं बैकप के अगर बात करूँ तो फाइव तू सिक्स आर्स का आपको बर्ड से बैकप मिलेगा अगर आप यूनो नॉर्मल मोर में उसकरते हो या फिर एक्टिव नॉइस कैंसलेशन ओफ है अगर एक्टि कैसा है अब देखो जिस प्राइस पॉइंट पर एर्डॉप्स वन फॉर वन आते थे उस उस हिसाब से जो है मुझे उसका साउंड बहुत ज्यादा अच्छा लगता था इवन अभी अच्छा लगता है क्योंकि सच में अच्छे साउंडिंग एरफोन थे वो अब बात करू कि बेस बिल्कुल भी सुनाई नहीं देगा डेफिनेटली सुनाई देगा लेकिन वो हायर साइड पर नहीं है तो बेस के मामले में मैं इसे डिसेंड बोलूँगा रही बात वोकल्स की तो वोकल्स आपको इसके अंदर काफी अच्छे से सुनाई देंगे इंस्टूमेंट जो आप म्युनों मुजिक आप सुन रहे हो तो बैक्राउंब में जो भी साउंड आपको अच्छे से सुनाई देगा और क्लिरी सुनाई देगा तो मैं डेफिनेटली इसको रेक्मेंड कर सकता हो क्यूंकि लो लेटेंसी भी है तो गेविंग में ऐस सच आपको कोई भी दि आपको मुवीज देखनी है कोई सीरीज देखनी है या फिर म्यूजिक सुनना है तो आप इसे चूज कर सकते हो लेकिन अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं लाउडनेस की तो लाउडनेस इसके अंदर इतना ज्यादा नहीं है जितना एडोप जो ओरिजिनल वन फोर वन था उ मोड्स की भी बात करूंगा दोस्तों इसके अंदर आपको दो मोड्स मिलते है एक तो नॉर्मल बैलेंस वाला मोड है और दूसरा जो बोड का सिगनेचर मोड है वो यहाँ पर आपको इसके अंदर मिल जाता है अब देखो बाई एकदम सीधी बात करूंगा कोई बकवास न तो तब आप बोड का सिगनेचर मोड जो है वो यहाँ पर चूज कर सकते हो और अगर आप तीन सेकेंड प्रेस करके रखोगे तो इन दो मोड के बीच में आप स्विच कर सकते हो तो ओवरॉल इसका जो साउंड आउट्पूट है मैं डीसेंट ही बोलूंगा लेकिन मेरी मे तक मिल जाएंगे Amazon की लिंक मैं नीचे दे दूँगा जरू से चेक आउट कर लेना अगर यूनों बाय करना होगा तो उसी लिंक से बाय भी कर सकते हो अब सिफ इसकी नहीं दोस्तों एडोप्स 141 की भी मैं लिंक दे दूँगा तो अगर आपको ANC वाले मॉडल के साथ नही आपको मिल जाएगा तो दोनों की लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में है जरू चक कीजिए अब दोस्तों प्राइजिंग के इस आप से आपको इन दोनों में से कौन से प्रिफर करने चीए अब देखो मेरा ओप्शन यहाँ पर एडोप्स 141 ही रहने वाला है क्यूंकि ए प्रिटेंस आपको चल जाएगी ओवरॉल जो लाउडनेस है वो भी आपको अच्छा घासा चीए तो यार आप आग बंद करके अभी भी एडोप्स 141 ओरीजिनल वाले प्रिफर कर सकते हो मेरी चोईस यही रहने वाली है पैसे बचाने है पास तो पूराने वाले मॉडल के किजिए और हाँ जाने से बहले सब्सक्राइब भी कर देना बाकि मैं मिलता हूं नेक्स वीडियो में तैंक्यू